Hey guys, welcome back to Mandhan Academy. आप सभी का स्वागत है आज के सेशन में। बच्चों, क्या आप IIT JEE की तैयारी कर रहे हैं? तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि लास्ट मोमेंट की प्रिपरेशन में आपकी मार्क्स होने वाले हैं बूस्ट। आपकी प्रिपरेशन की बच्चों बहुत बढ़िया बूस्ट मिलने वाला है, आपकी प्रिपरेशन बहुत ही अच्छी होने वाली है। मेरा डियर स्टूडेंट्स वादा ही नहीं, आपसे दावा है, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स के लिए आपके लिए बहुत बड़ा सरप्राइज है। साथ ही साथ मैं रिवीजन टिप्स भी शेयर करूंगा, जिसकी मदद से होने वाली है आपकी स्टडी बहुत ही बेहतरीन। A lot to know, a lot to discuss, so let's begin. बच्चों, आप प्रिपरेशन कर रहे हो IIT JEE की, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स ये तीन सब्जेक्ट हैं। तीनों चैप्टर्स पे मैं इंपॉर्टेंट लेक्चर्स प्रोवाइड करने वाला हूं फ्री ऑफ कॉस्ट, और आपके डाउट सॉल्यूशन के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज है। बच्चों, वीडियो को एंड में ज़रूर देखिए, वहाँ पे मैं इसको रिवील करूँगा। बट उसके पहले मैथमेटिक्स की कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक की ये मैंने लिस्ट दे रखी है और ये कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स हैं। तो बच्चों आइए जानते हैं टिप्स को। पहली बात तो आप फोकस कंसेप्ट पे करें, ना कि क्वेश्चंस की सॉल्विंग पे। नंबर ऑफ क्वेश्चंस जैसे कि integration, derivative, you will find कि आपकी जो एमसीक्यू की बुक है 400-500 क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। बट कंसेप्ट के पीछे 8-10 क्वेश्चन करिए एंड दैट्स इट। जैसे आपने एल लॉपिटल्स रूल देखा, 8-10 क्वेश्चन किए, it's okay. Max to max 20-25 question, it's okay. उसके बाद product rule, division rule, chain rule, कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस किए, इट्स ओके। इंटीग्रेशन में टाइप वाइज हर एक टाइप पे आपने 4-5 क्वेश्चन किए, इट्स ओके। किंग प्रॉपर्टी पे आपने कुछ क्वेश्चन किए, इट्स ओके। बच्चों, कॉन्सेप्ट एक बार ही आप समझ लो तो आप उसका एप्लीकेशन कर सकते हो। और आप जैसे कि जानते हो, we have a very less time, so concept is a life saver. बच्चों, पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर आपको ज़रूर सॉल्व कर लेना है, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है, ठीक है। साथ ही साथ मॉक टेस्ट की हम लोग बात कर रहे हैं। बच्चों, मॉक टेस्ट आपको ज़रूर दे देनी है, क्योंकि जैसे कि आपको बताया आप एग्जाम के लिए अपीयर हो रहे हो, ठीक है, बट एग्जाम में जो एक्चुअल फील है वो आपको पहले ही ले लेनी है। मीन्स आपको क्रिकेट खेलने डायरेक्ट नहीं जाना है, उसके पहले कुछ अभ्यास कर लेना है, अभ्यास मैचेस होती हैं। सो इस तरीके से मॉक टेस्ट अगर आप देते हो minimum 5 to 6 depending upon your time, एग्ज़ाम के छः दिन पहले लगातार आप एक एक मॉक टेस्ट ज़रूर दें। बच्चों स्कोर से डिसअपॉइंट ना हो, ये आपका एग्ज़ाम लेवल फील दिलाएगा और आपको पता कराएगा कि कहीं मैं ऐसा तो नहीं कि स्टार्टिंग के क्वेश्चन में ही अटके रहा, फिर मैंने लास्ट के क्वेश्चन छोड़ दिए, या फिर टाइम मैनेजमेंट मैंने क्या गलती की, या फिर क्वेश्चंस को सॉल्व करते समय किसी स्पेसिफिक क्वेश्चन पे मैं अटका तो नहीं रहा। बच्चों रिवीजन वीडियो लेक्चर की अनाउंसमेंट मैं लास्ट में करने वाला हूं, जिसमें मैंने फिजिक्स, केमिस्ट्री के और मैथ्स की इंपॉर्टेंट लेक्चर आपको प्रोवाइड करने हैं। बच्चों और इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करता हूं। Quality is more important than quantity, तो प्लीज़ आप इस चीज़ का ख्याल में रखिए कि आपको क्वालिटी के ऊपर फोकस करना है, ना कि क्वांटिटी के ऊपर। बच्चे बहुत सारी बुक्स को प्रिपेयर करते हैं, study from just one book, आप किसी भी एक ही बुक से तैयारी करिए। अच्छा, आपके सरप्राइज को मैं फटाफट रिवील कर देता हूं। यहाँ पे नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में बच्चों SnapSolve YouTube channel का लिंक दे रखा है और ये ऐप भी है। बच्चों मुझे बहुत सारे बच्चों के डाउट्स आते हैं कि बच्चों हम मुझे इतने सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं कि इस समय में लॉकडाउन है तो घर बैठे प्रिपरेशन कैसे हो। छोटे-छोटे कंसेप्ट्स तो पढ़ लेते हैं, बट सबसे बड़ा इशू जो है डाउट्स का, तो उसके लिए मैंने एक बहुत बढ़िया चीज़ आपके लिए ढूंढ निकाली है, वो है SnapSolve ऐप। इस ऐप की मदद से आप अपने क्वेश्चंस की फ़ोटो खींच सकते हैं और आप उसका डाउट सॉल्यूशन पा सकते हैं। ठीक है, आप देख सकते हो पाँच लाख से ज़्यादा डाउनलोड्स हैं, 4.3 यहाँ पे रेटिंग है। साथ ही साथ बच्चों फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स के वीडियो लेक्चर्स भी हैं, एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको कोई चार्ज पे नहीं करना है। ठीक है, nothing you need to worry, बस आपकी तैयारी अच्छी हो जाए इसके लिए मैं कुछ अच्छा आपके लिए ढूंढ लाया हूँ। जैसे कि आप सब जानते हो मैं मैथ्स टीच करता हूँ, तो दोस्तों आपकी तैयारी को बूस्ट करने के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स तीनों वन स्टॉप सॉल्यूशन आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ आईआईटी JEE की तैयारी कर रहे हैं तो आपके छोटे-छोटे जो डाउट्स हैं और छोटे-छोटे कंसेप्चुअल क्लियरिटी के वीडियोस हम इस ऐप के थ्रू आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। अराउंड मेरी एक्सपेक्टेशन है 90 आवर्स के जो प्रीमियम कंटेंट है हम आपको प्रोवाइड करेंगे। तो मैं मैथमेटिक्स टीच करूंगा, फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए भी इंडिया की बहुत अच्छी फैकल्टीज हैं, तो नीचे की गई डिस्क्रिप्शन की लिंक से आप डाउनलोड कर लें, एब्सोल्युटली फ्री है, कोई चिंता की बात नहीं है, आपका बहुत बढ़िया तैयारी हो जाएगी। साथ ही साथ डियर स्टूडेंट आप सिलेबस के एनालिसिस पे देखें तो मैंने एक चीज़ को ऑब्जर्व किया है कि कुछ ऐसे कंसेप्ट होते हैं जो कम समय में ज़्यादा मार्क्स देके जाते हैं, जैसे कि मैथमेटिकल लॉजिक। अब देखो इतने सिंपल सिंपल सवाल आते हैं कि ये क्या है, टॉटोलॉजी है, कॉन्ट्रडिक्शन है, और या फिर टॉटोलॉजी, कॉन्ट्रडिक्शन और क्या रहता है तीसरा, कॉन्टिंजेंसी। तो तीनों में से क्या है? तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ये एक घंटे का टॉपिक है, ट्रूथ टेबल आप प्रिपेयर कर लीजिए। मुझे बहुत सारे बच्चे कोटा से ऐसे कहते हैं कि हमें क्लासरूम में नहीं पढ़ा है, बट ठीक है, सिंपल सा टॉपिक है, आप इसे प्रिपेयर कर सकते हैं। बच्चों इसमें आप एक और देखोगे लॉगरिथम भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखो लॉगरिथम से क्या होता है, अगर आप एक चीज़ को नोटिस करो, लॉगरिथम हर चैप्टर में इन्वॉल्व है, बट कभी-कभी लॉग पे फ्लैट क्वेश्चंस भी आ जाते हैं। मैट्राइसेस एंड डिटर्मिनेंट, बच्चों मैट्राइसेस एंड डिटर्मिनेंट पे मैंने ऑलरेडी वीडियो लेक्चर बना रखे हैं SnapSolve ऐप के ऊपर, तो लॉजिक के ऊपर एंड मैट्राइसेस के ऊपर ऑलरेडी वहाँ पे वीडियो आ चुका है। नेक्स्ट वीडियो आ चुका है सीक्वेंस एंड सीरीज का, and the fourth one is continuity. तो ये तीनों चारों टॉपिक्स के ऊपर मैंने वीडियो डाल रखा है, एब्सोल्युटली फ्री, आप जाके जरूर चेकआउट करिए। तो बच्चों matrices determinant is a best topic, मैं ऐसे सबसे बेहतरीन टॉपिक कहूंगा। प्योरली अलजेब्रा बेस्ड टॉपिक है, कुछ भी कॉम्प्लेक्सिटीज नहीं है, मिनिमम JEE Mains के दृष्टि से कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है। तो आप मैट्राइसेस और डिटर्मिनेंट कम समय में प्रिपेयर कर सकते हो। नेक्स्ट टॉपिक है sequence and series for IIT JEE। बच्चों सीक्वेंस एंड सीरीज जो फर्स्ट लेवल है अपना दैट इज JEE Mains, उसमें काफ़ी सिंपल और अच्छे सवाल आते हैं। कोई भी एक बच्चा अगर प्रिपेयर करता है, बोर्ड्स का थोड़ा सा भी नॉलेज है, तो आईआईटी JEE Mains के क्वेश्चन कंसेप्ट को सीखने के बाद कर सकता है। दूसरा है क्वाड्रेटिक लिमिट्स पीएनसी। तीनों बहुत ही बेहतरीन, बढ़िया एंड ऑसम टॉपिक है। बच्चों क्वाड्रेटिक लिमिट एंड पीएनसी तीनों की तैयारी करने के बाद आपको इतना ज़रूर महसूस होगा कि आपने कम समय में बहुत अच्छी तैयारी करी है। मेरे ख्याल से अभी तक टिल द डेट हर साल इनसे क्वेश्चन आया ही आया है, और वो क्वेश्चंस में आप 50% प्रोबेबिलिटी ले लो, इजी क्वेश्चन आया है। अब इजी का मतलब ये नहीं कि कोई भी सॉल्व कर ले, इजी का मतलब ये है कि कंसेप्ट पढ़ रखा है बच्चों, कंसेप्ट लिमिट्स के क्वेश्चन लिटरली बोर्ड लेवल आए हैं बहुत बार, कई बार कॉम्प्लिकेटेड भी आए हैं, बट 90% आप देखोगे लिमिट में बहुत ही प्यारे, बहुत ही खूबसूरत सवाल आए हैं। मानता हूं वो यूनिक है, बट अगर आप कंसेप्ट को समझ लो तो आप इन्हें सॉल्व कर सकते हो। PNC is one of my favourite, rank of word in dictionary इसमें बार बार पूछा जाता है। बच्चों ट्रिग्नोमेट्री काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ट्रिग्नोमेट्री आप प्रिपेयर कर लें। जानता हूं थोड़ा वास्ट है, बट ट्रिग्नो नहीं आता तो कुछ नहीं आता, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्री, डेरिवेटिव, इंटीग्रेशन, हर जगह पे यूज होता है, तो ट्रिग्नोमेट्री आप ज़रूर कर लें। बच्चों डेफिनेट इंटीग्रेशन में कुछ मोस्ट रिपीटेडली आस्क्ड कंसेप्ट है। अब इसके पहले कि मैं आपको बताऊं कि आपको क्या प्रिपेयर करना है, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि पास्ट ईयर पेपर जाके कर लीजिए। और बच्चों आपके लिए एक अच्छी चीज़ भी है कि डेफिनाइट इंटीग्रेशन पे मैं एक वीडियो लेक्चर की सीरीज़ देने वाला हूँ SnapSolve YouTube channel and app पे, तो आप वहाँ से भी एक्सेस कर सकते हैं। ठीक है, बर्नौली ट्रायल, क्या बात है, बहुत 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 बढ़िया टॉपिक है, सिंपल एंड इजी टॉपिक, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, आधे घंटे में प्रिपेयर कर सकते हो। अब ज़रूरी नहीं कि इजी लेवल ही क्वेश्चंस आएंगे, थोड़े टिपिकल भी आते हैं, बट 50% यू एक्सपेक्ट कि क्वेश्चन इजी आते हैं। Next, remainder theorem and algebra के इंपॉर्टेंट टॉपिक। बच्चों एक क्वेश्चन आया तो आ सकता है रिमाइंडर थ्योरम पे, सिंपल सा टॉपिक है। तो बच्चों इस तरीके से हमने बताया। बहुत सारे बच्चों शॉर्टकट्स हैं आईआईटी JEE की एग्जाम में, जैसे rank of word in dictionary, ठीक है, have you seen that shortcut. उसके बाद किंग प्रॉपर्टी पे है, ठीक है। तो इस तरीके के छोटे-छोटे शॉर्टकट आप इन्हें ज़रूर प्रिपेयर कर लें, दो तीन क्वेश्चन बन जाए तो आपके लिए तो चांदी है। बच्चों इनडेफिनेट इंटीग्रेशन में मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप्स हैं, क्वेश्चन के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइप्स हैं, आप उन्हें ज़रूर प्रिपेयर कर लें, ठीक है। अच्छा, इनडेफिनेट इंटीग्रेशन आपको काफ़ी वास्ट लगेगा, यू विल फील यार ये तो बहुत ही ज़्यादा वास्ट है, बट ट्रस्ट मी गाइज, आप टाइप वाइज इसे प्रिपेयर करें। Do let me know in the comment section, do you want a video lecture on type wise indefinite integration, मैं ज़रूर आपकी मदद करूंगा। <laughs> आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। वेक्टर्स एंड थ्री डी, ओए होए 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 होए, ये तो एकदम बढ़िया सुपर्ब, इससे अच्छा तो आपको चैप्टर नहीं मिलेगा। इसका ना किसी से लेना देना नहीं है, इसका मतलब मन ने काई लेनो देनो नहीं है। वेक्टर एंड थ्री डी दूसरे चैप्टर से 98% तक रिलेटेड नहीं है। ना लॉग की चिंता, ना ट्रिग्नोमेट्री की कोई जिम्मेदारी। वेक्टर और थ्री डी ये है हमारी यारी। आपके एग्जाम में दो क्वेश्चन हलवा आने वाले हैं। अब इसका <laughs> मतलब ये नहीं है कि आपको पढ़ना नहीं है बच्चों, कंसेप्ट तो पढ़ने ही है ना, तो एक बार ही आप पढ़ते हो हो जाता है। सिंपली आप देखो प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, डिस्टेंस फॉर्मूला पे क्वेश्चंस आते हैं, कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट ढूँढने पे क्वेश्चन आता है, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस फॉर्मूला पे क्वेश्चन आते हैं। तो छोटे छोटे कंसेप्ट हैं, आप इन्हें ज़रूर कर लें। थ्री डी में लाइन प्लेन एलपीपी आप मान के चलिए कि थ्री डी में vector three D line plane LPP ये पूरा एक साथ ही आता है, तो आप इसको पूरा एक लॉट ही समझ लीजिए, vector three D line plane, आप इनको एक साथ ही ले लें। एलपीपी तो खैर नहीं आता है, बहुत ही देखो most important concept for JEE 2020, ये मैंने एक ऑलरेडी वीडियो लेक्चर बनाया, आप जाके चेकआउट कर लीजिए। स्टैटिस्टिक कंटिन्यूटी, स्टैटिस्टिक देखो बहुत ही सिंपल टॉपिक है, प्रिपेयर कर लो, इसको लगा लाला तो लाइफ झिंगा डाला, <laughs> एक क्वेश्चन आपका कंफर्म। कंटिन्यूटी आपका स्टेट बोर्ड में काफ़ी अच्छे से हुआ है, सीबीएसई में तो उतना नहीं है, बट I feel कि कंटिन्यूटी के चार इंपॉर्टेंट टाइप है, आप उन्हें कर लीजिए, बढ़िया आते हैं questions, 60 to 70% time question easy आते हैं। ओए होए होए differentiation, it's a little vast but trust me guys, आप कंसेप्ट प्रिपेयर कर लें, 70% चांसेस हैं प्रोबेबिलिटी आपकी क्वेश्चन को हिट कर लें। अच्छा, इतना होने के बाद प्रोबेबिलिटी को हम कैसे छोड़ दें, तो प्रोबेबिलिटी आप ज़रूर कर लें, Bayes theorem, reverse Bayes theorem, और प्रोबेबिलिटी में सिंपल सिंपल कंसेप्ट बहुत सारे हैं जो आपकी एनसीईआरटी में भी हैं, एज वेल आप पास्ट ईयर पेपर भी कर लो तो आपके 70 टू 80% क्वेश्चन हिट होने के चांसेस बन जाते हैं। बच्चों मैं हूं चाहे कोई और हो, किसी के पास भी कोई गारंटी नहीं है, no one have a guarantee कि चलो मैं जो पढ़ाऊंगा वही आएगा, बट एक चीज जो है बहुत ही निश्चित है, बहुत ही सुनिश्चित है कि आप अगर कंसेप्ट्स को तैयारी कर लो तो 100 में से 70 सवाल आप बना सकते हो। ठीक है बच्चों, अगला जो देखते हैं वो है एप्लीकेशंस ऑफ डेरिवेटिव। इस पे आप एमसीक्यू को ज़रूर तैयारी कर लें, क्योंकि एप्लीकेशंस ऑफ डेरिवेटिव पे कई बार एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं। अच्छा, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में क्या आता है? Approximation, tangents and normal, maxima minima, increasing decreasing, इस पे काफ़ी खूबसूरत सवाल पूछे जाते हैं। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ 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 डेरिवेटिव और एप्लीकेशन डेरिवेटिव ज़रूर करके जाएं, क्योंकि मैक्सिमा मिनिमा आप कर सकते हो, इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग आप कर सकते हो। इसमें याद है हम लोग इंटरवल निकालते थे इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का, कि इस इंटरवल में इंक्रीजिंग है, इस इंटरवल में डिक्रीजिंग है। साथ ही साथ बच्चों आप नोटिस करोगे वर्ड प्रॉब्लम भी कई बार पूछे जाते हैं। ठीक है, तो मैक्सिमा मिनिमा पे मैंने कई बार देखे हैं वर्ड प्रॉब्लम पूछे गए हैं। ठीक है, तो बोलते हैं कि प्रॉफिट मिनिमम कब होगा, मैक्सिमम कब होगा, या area of rectangle, area of triangle minimum maximum कब होगी।
टेंजेंट एंड नॉर्मल पे भी कई सवाल पूछे गए, तो सिंपल है, इजी है, कम समय में ज़्यादा अच्छी पढ़ाई हो सकती है। कॉम्प्लेक्स नंबर मेरा फेवरेट, आपका फेवरेट, सबका फेवरेट कॉम्प्लेक्स नंबर। मुझे कॉम्प्लेक्स नंबर में JEE Mains और एडवांस में अलग-अलग लेवल है, but I would recommend you कि एटलीस्ट आप कॉम्प्लेक्स नंबर JEE Mains लेवल का कर ही लो, ठीक है, क्योंकि जेई एडवांस में सर्कल एंड कॉनिक्स और 50 टाइप के कॉन्सेप्ट मिक्स हैं। मेरा ऐसा मानना है I would call complex number as average and easy level. Differential equation, derivative और इंटीग्रेशन आता है तो ये आ जाएगा, इसमें डीके के प्रॉब्लम आते हैं, लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन पे आता है, solving of differential equation, particular solution, general solution, Newton's law of cooling, ये सिंपल सिंपल कंसेप्ट आते हैं। स्ट्रेट लाइंस बहुत ही इजी टॉपिक है, स्ट्रेट फॉरवर्ड टॉपिक है, ज्योमेट्री का कंसेप्ट बहुत है मैं मानता हूँ, but it's a really good topic. Lines और प्लेन्स हमने बच्चों थ्री डी में ले रखे हैं। सेट एंड रिलेशन काफ़ी ईजी है बच्चों, आप देखोगे कि type of function, type of relation पे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। सेट्स में तो खैर ईजी आता है, ये तो कोई भी कर लेगा, मतलब even board level student can solve it. बच्चों आप, अ, लॉजिक में देखोगे तो इस तरीके के बहुत सारे सिंपल सवाल आते हैं। तो लॉजिक में आप क्या करिए, किसी भी, किसी भी चैप्टर के लिए आप देखिए, आपको एक चीज सिंपल सी कर लेनी है। If you wanted to hit 50% marks in the exam for mathematics, मैं मेरे मैथ्स की बता रहा हूँ बात, तो आप पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर को बहुत अच्छे से कर लो, प्लस, प्लस आप मॉक टेस्ट सॉल्व करो, तो आपके 50% मार्क्स बन जाते हैं। क्या गारंटी है? हो सकता है 40% बने, हो सकता है 60 भी बने, बट आप नोटिस करोगे प्यारे बच्चों कि पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर से ही इंस्पायर्ड होते हैं सवाल। अब क्या मैं ये कहता हूं सिर्फ मॉक टेस्ट करो और सिर्फ पास्ट ईयर पेपर करो? नहीं, कंसेप्ट पढ़ लेने हैं, बोर्ड्स लेवल की बुक को प्रिपेयर कर लेना है if you are from Maharashtra board और, uh, CBSE। मेरा होल एंड सोल ऐसा नहीं कहना कि सिर्फ पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर कर लो आपका भला हो जाएगा। Please try to understand it. Concept तो आपको पढ़ना ही है ना, डेफिनेट इंटीग्रेशन के कंसेप्ट को करना ही है, but past year question paper से काफी हेल्प मिल जाएगी। ठीक है डियर स्टूडेंट, तो SnapSolve YouTube चैनल की लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप वहाँ से जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। वहाँ पे भी हम अपलोड कर रहे हैं video for physics, chemistry, mathematics. और स्ट्रेट फॉरवर्ड आप ये ऐप डाउनलोड कर लीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है, जहाँ पे आपको सारे क्वेश्चंस और डाउट्स के सॉल्यूशन बहुत ही अच्छे से मिल जाएंगे और वीडियो लेक्चर्स की भी बढ़िया तैयारी हो जाएगी। So see you guys, wish you a wonderful, successful, happy and fabulous life. God bless you and your family with good health. उम्मीद करते हैं कि आपकी एग्जाम बहुत अच्छी जाए और आप कौन से नेक्स्ट टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं, let me know in the comment section. See you, all the best. हम आपकी पूरी पूरी हेल्प करेंगे बच्चों, टेंशन मत लीजिए, keep working, keep moving ahead, क्योंकि आपको आगे बढ़ते रहना है, प्रोग्रेस करते रहनी है और लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वाले की कभी हार नहीं होती। तो कोशिश करते रहिए, आपको सफलता ज़रूर मिलेगी, आपकी मेहनत से ज़्यादा रिटर्न आपको ज़रूर मिलेगा। So see you guys, this is A K Mandhan and God bless you all.